को है कि है अद्धि अधियु में रेक टाइम यसे इस वीडियो में हम यूपी के बारे में देखेंगे पूरी लिस्टिंग इसमें जो यूपी की सिख्षाय परेटन है सोध संस्थान कौन-कौन से है पारक और सिटी कौन-कौन से केंद्री विश्विद्याले कौन कौन से हैं और सांस्कृतिक ततो उद्योग परेटन यह सभी चीजें यहां पर डिसकस की जाएंगी लिस्टिंग के अकादमी बनी कब थी 1962 में और उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी अब इसका नाम हो गया उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी तो यह जब भारती नाम था तब 1963 में बनी थी अकादमी नाम कब हो गया 69 में अगला आता है भारते नाटक अकादमी कहा उस्थे थे लखनों में और यह बनी कब थी 1975 में यह बहुत इंपॉर्टेंट है भारती कथक संस्थान कहा उस्थे लखनों में उत्तर प्रदेश का राजट्री नृत्ति कहा है लखनों में जन जाती यह लोग कला संस्कृती संस्थान कहा उस्थे लखनों में जन जाती यह लोग कला संस्कृती संस्थान लखनों में कला हैं सिल्प महाविद्याले लखनों में और बना कप था 1911 में अगला है भारती कला भावन कहा उस्थे थे वारांसी में यह बना था 1920 में भार्थीक कलावान पहां पर वाराणसी मां बना था 1920 में फिर उत्तर प्रदेश चल्चित्र निगं यह बहुत इंपॉर्टेंट है 1975 75 में बना था उत्तरप्रदेश चल्चित्र निगम 75 एक मात्र सास्त्री नृत्ति कौन सा कथक भातकंडे संगीत संस्थान कब बना था 1966 में लखनों में और पहले इसका नाम क्या था मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक और इसके बाद फिर इसकी स्थापना कब हुई थी जब इसक संग्राले कहा था लखनों में और कब बना था 1957 में सन इतने इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन बना कहां पर था यह चीज इंपोर्टेंट है उत्तर प्रदेश राज किया विलेखागार कहा था प्रयाग राज में सबसे ज्यादा मेले उत्तर प्रदेश में कहां पर लगते ह हुए है और यहीं पर सांगुल होता है ऑग्रा में चर्कुला नुरितunt ब्रज क्षेतर में आयुचुफ होता है जरकुला अनृत कहां क आगे ब्रज क्षेतर का तबला और सितार का आविष्कार किस ने क्या था अमीर कुष्रो फिर उत्तर प्रदेश जयन विद्याल प्रिश्च अ लखनों में, A कब बना था अब आते हैं शिक्षापे, तो राज साचिक अनुसंधान प्रशिक्षन परिशत कब बना था 1972 में तो सिच्छा वाला टॉपिक भी इस लेवस में दिया गया है इसलिए इंपोर्टेंट है यह उत्तर प्रदेश बेसिक सिच्छा परिशत का बना था संस्थान संस्थान भी चानपुर में फिर है अखल भार्थिया और विग्यान संस्थान कहांपर अचिक फिर मेंött कि ध्रबंड्ल घंठ भान ऐसा विभालाग में 50 ने में संस्क्रिट सेवंटी सिक्स में हिंदी संस्थान सेवंटी सिक्स में संस्क्रित अर्फ ऀल हिंदी दोनों 76 भासा संस्थान 58 ह। एक फिर उर्थु को द्युतिय भासा कप गोसित क्या गया । 1989 में देत français कितने है 9 दीमड विष्विद्यानिंटेले 9 है फिर राजिन विशुहिद्याला कितने हैं 31 उप जो इंप्रेग किंद्य केंद्रे विशुवीद्याला कितने हैं उपी में 6 इतना इंप्रिम लो इनकाया क्या है थ시면 7 गूर्म मुस्लिम इनिवरिम विश्विद ध्रणर डायम αिम्राव बिठकर विश-विद्ध याज और अचर बैकर नहीं पूछ जाता हैँ फिर चीजी उत्तर प्रदेश के सोध संस्थान यह इंपोर्टेंट है बारती विश विज्ञान अनुसंदान संस्थान कहां इस्तित है तो विश वाला है लखनों में राष्टी वनस्पती अनुसंदान संस्थान लखनों में है केंद्री और सदी अनुसंदान संस्थान लखनों में तो विश भी लखनों म कहां पे है लखनो में भारती पशुच कितसा अनुसंदान संस्थान कहां पे इज्ञतनेगर से बरेली में इंडियन इस्टिट्यूट of Handloom Technology कहां षत्तै में वारांड़ीम एiding technology वारांड़ी में राष्टी करिशी वानेकी अनुसंदान केंड्र कहा पे जहासी में राष्टे गन्ना अनुसंदान संस्थान कहां पर लखनों में फिर है केंडरी पक्षी अनुसंदान संस्थान कहां पर इजतनगर में बारती दलहन अनुसंदान संस्थान कानपुर में दाल वाला कानपुर में है सरकरा वाला भी सुगर वाला भी कानपुर में है फ dowserड़ उसन संस्थान का पे प्रियाग राज में हरिषचंद अनुषद्दान संस्थान प्रियाग राज में केंद्री उपोष्ण बागवानी संस्थान का पे लछो में और इसका यो अनुषदान संस्थान लखनों का आम फेमस है और यहीं से निर्याद भी किया जाता है आमको केंद्री और शदी यह सुगंध पौधा संस्थान कहां पे इस्तित है लखनों में है फिर है नियाइक प्रिसिच्छण यह अनुषदान संस्थान लखनों में है बहुत सारी चीज भारतीय रेल का किया लठनों में फिरेंशनल वीरो फिस्ट जेंटिक रिशोर्स रहें बार्ती चारा गहा का नुसंदां जासी में Indian Grain Storage Management and Research Institute कहाँ पे हापड में इंपोर्टेंट है ये फिर बार्ती सांस्कृतिक संपदा संरच्छन नुसंदान शाला काँ पे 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 लखनो में केंद्री भकरी नुसंदान संथान काँ पे मत्वरा में बकरीयनु संधान संस्थान मतुरह में कोशिकी इम निवारन अर्वू दु सास्त्र संस्थान कहां पर नौईड़ा में फिर गोविंद बलप पंच सामाजिक विज्वान संस्थान कहां पर प्रयागराज में Central Pulp & Paper Research Institute कहां है तो यह है सहारनपुर में बारती काली इन प्रदोगी की शंथान बदो हो ही में फिर है राश्ट्य उध्यमिताय हैं लग्वु व्याशाय विकास संान कहां पर नोईडा में उध्यमिताय हैम लग्व व्याशाय नोईडा में लिफेंस पार्क और सीटी दीव में डिफेंस पार्क में आता है कानपूर जहासी और लखनो एरोम स्पेस पार्क कहा बना है लखनो कानपूर में आग अग्रा मेरत गौदंभुध नगर्ण बूतनम डिफेंस पार्क वाला इम्पोर्टन यह बहुत ज्यादा यह सभी जिले इंपोर्टेंट है इसे सब रट लीजे रच्छा उद्योगी के लिया रहा दो ही है इंडिया में एक यूपी में है एक तमिलाडू में तो यूपी में कौन-कौन सा जिला आता है अलीगर्ड आगरा जहांसी चित्रकूट कानपूर लखनो कानपूर लखनो एक तरफ कर लिजे फिर जहांसी और चित्रकूट एक साथ याद कर लिजे पास पास हैंगे अलीगर्ड आगरा एक साथ अलीगर्ड आगरा हो गया जहांसी चित्रकूट कानपूर लखनो फिर चेत्री साइन्स सिटी कहां पे है लखनो में चेत्री साइन्स के बीच में निगिड़ा सिटी त्रांस गंगा सिटी काँपे आंप एंगाव सरजवती हाइटेक सिटी प्रियाग्राज फिर आता हैं या ट्रांस दिल्ली सिगनेचर सिटी गाजियाबान फ्लास्टिक c city औरहिया में दीबियापूर तो यह पूसाज हसकता है ब्लास्टिक सिटी औरहिया लेदर पार्क आग्रा लेदर पार्क कहां पे आग्रा यहां कानपूर मतलगाईगा पार्क वाला जाए तो आतरा पृर्शय concept ईवभर्भों कानपूरी कानपूर साइंसेट पर्क संडीला हर्दुई लेद्र टेकनोलोजी पार्क पे बंठरों नो एपिरल यानि टेक्स्टाइल पार्क ट्रोनिका सिटी काजियाबाद कुछ चीजे जो बार बार आ रही है उसमें जो इंपॉर्टेंट वाला है वह एक्जाम में पूछा जाता जाता जैसे ट्रोनिका सिटी कहां पर है तो यह गाजियाबाद में अब यहां पर एपिरल कई ज पर्फ को करते हैं, फिर आता है, मेगा फूड, पार्क कहां शतीत है, बहेड़ी, बरेली में, फिर साइबर सिटी इंपोर्टेंट है, कानपुर, इसको गलती हो सकती है, लखनौ या फिर नोगा सकते हैं, साइबर सिटी, कानपुर, सॉफ्ट्वेर टेकनलोजी ऑफ पार्क इ लखनौु में है Automatic City सिटी नोयड़ा Theme Park परेटन संबन्दी कहाँ है आग्रा मेली सिटी किसे कहते है चकर गंजिया लखनौु वेब सिटी क Sum फिर आग्रेटन समधिया लखनौु वेब सिटी कौन सा ये गाजियाबाद ट्वाय सिटी किसे कहते हैं Greater लागराज और मुडादाबाद आते हैं सोलर सिटी कारक्रम में फिर आता है पर्फियूम पार कनोज अब उद्योगीक संस्थान देखते हैं उत्तर प्रदेश उद्योगीक सहकारी संग यानि यूपी का कहां पर इस्तित थे कानपूर में यह कुछ इंपोर्टेंट क करें फिर उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेट कहां देता है का लगनोव में और कब बना था 66 में निर्यात निगम लिमिटेट 66 लखनोव राजी चर्व विकास विपलान लिमिटेट कहां देता है आगरा में कबना था 1974 में अगर आपको सन याद नहीं रहता है तो बस जगह याद कलीजे उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रोनिक्स निगम लिमिटेट कहां देता लखनोव मे फिर आता है भासा अनुसार जन संक्या प्रतिसक 2011 की जन संक्या की अनुसार हिंदी के सबसे ज़्यादा बोलने वाले हैं 94 परसेंट लगबग उर्थू 5 परसेंट लोग बोलते हैं और पंजाबी 0.25 परसेंट बंगाली 0.12 परसेंट तो सबसे ज़्यादा बोलने वाले हिं संदीय दूसरे नंबर फे ओर फिर पंजाबी अगला आता है जन प्रतिनिती के हिसाब से यह चीज़ी इंपॉर्टनेंट है चारों लोग सभाकी सीटे कितनी हैं उत्तर प्रदेस में कितने है तो लोग सभा की सीटे हो गई राज सभा थर्टीवन विधान सभा की 403 विधान परिशत की सौटे तो यह बहुत important है पीर कृशी के बारे में बात करेंगे कुछ कृषी जल़वाय। प्रदेश कितने है उत्तर प्रदेश में कृषी किसान बही युजना की सुरुवात कब हुइ थी UP में 1992 में wore शारदा नहर में थी तो पूर्वी यमुना नहर सबसे पूरानी बनीक थी 1830 में 1830 में सबसे बड़ी नहर कौन सी ये यूपी की शारदा नहर सबसे पूरानी ये पूर्वी यमुना नहर सबसे बड़ी है शारदा नहर किसान मित्र योजना आई थी 18 जुन 2021 को इडिस्ट्रिक्ट परियोजना क 2008 प्रतिवेक्ति दुग्दू उपलब्दा कितनी है तो यूपी में 371 ग्राम प्रतिदिन दोजार अठारा उनिस के इसाफ से 321 ग्राम प्रतिदिन और भारत में कितनी है 394 ग्राम प्रतिदिन यही सबसे लेटेस्ट वाली है और भारत का पूरे विश्ट में पहला नंबर है और उत्तरप्रदेश का पूरे भारत में पहले लुआ नंबर है तो उत्तरप्रदेश में 371 ग्राम और भारत में 394 ग्राम Sumaltro राजी दुघौ ठाट परिशत कल बनी नयुंपी में 1976 में दुघ्दपारशme 76 में गोकुल पुरसकार परिजणा दुखदूत बाधन से संबंदित है फिर कृषी निर्याद जो कौन कौन से है up में तो आगरा से आलू निर्याद होता है लखनौ से आम सहरणपुर से आम तीनों जगए का देख लीजे आगरा से आलू important है लखनू से आम फिर आता है सिचाई के छेत्र में सुद्ध बोया गया छेत्रफल कितना यूपी में 165 लाग हेक्टेर 165 लाग हेक्टेर ये latest वाला है सबसे इसके बाद में नहीं आया होगा फिर सुद्ध सिंचित छेत्रफल 143.3 लाग हेक्टेर फिर ये चीजे important है यूपी में सबसे ज़्याद सिचाई नलकूप से होती है नहर से नहर का नंबर आता है फिर कुओ का नंबर आता है फिर तालाव या जील फिर अन्य ती चीजे ऐसे क्रम पूछ ले जाता है पहले नंबर पर कौन है नलकूप फिर वन के बारे में देखत वन 6.88% एरिया में वन है यूपी में और कुल व्रिच्छावरण और वनावरण प्रतिसत देखा जा तो 9.20% है 9.20% ये वाला किबल 1% है ये कुल व्रिच्छावरण और वनावरण फिर आता है वनावरण के अंतरगत छेतरपल कितना है तो 14805 वर किलो मेटर और जो पूरे चेतरपल का 6.15 है आती सगन वन कितने 1.09% मध्याम सगरवन 1.69% खुले वन कितने 3.37% आती सगन वाले याद कर लीजे 1.09% टोटल कितने 6.15% और उपर वाला चुथा ये था अभिलिकित कुल अभिलिकित 1% कितना 6.88% अब आगे चलते हैं कुल वन जिव सनरच्छन के यान अभियारन कितने 28 वन जिव बिहार 11 हैं पक्षी बिहार 14 हैं पक्षी बिहार कितने 14 पी नमबर नहीं पूछी आते हैं तो राष्टे नमबरों में बस यह दोनों पूछा सकता है राष्टे उद्यान कितना है एक जिसका नाम है दुद्वा और टाइगर रिजर्व दो हैं और यहां पर ब्रैकेट में लिखा है दुद्वा के अत्रीक्त मतलब दुद्वा भी एक है ताइगर रिजर्व दो नन्य है दो नन्य में कौन कोन सा आता है पीली भीत है और अमनगड और एक हुआ है दुद्वा फिर है शर्वादिक सबसे कम 1 प्रतिसत वाले दोजिले फिर है सबसे बड़ा वने जीव बिहार हस्तिनापुर में है सबसे चोटा वने जीव बिहार यह मावीर स्वामी वने जीव बिहार सबसे पुराना चंद्रपुर्पा हो गया सबसे बड़ा अस्तिनापुर सबसे चोटा मावीर स्वामी जो कि ललिपुर में है सबसे बड़ा पक्षी बिहार कहां पे है कौन सा है लाख बहुसी पक्षी बिहार और यह कनोज में स्थेत है लाख बहुसी पक्षी बिहार सबसे बड़ा है यह कनोज में है सबसे छोटा पक्षी बिहार कौन सा है तो यह शेखा पक्षी बिहार जोकी अलिगड में है शेखा ग्राम ओन किसे कहते हैं तो सोन बद्र में पहला ग्राहम पेल सबस्क्राइब में अब कुछ खनीज वाला डेटा देख लेते हैं खनीज में भूतत्य एवं खनीज कर्म निदेशाले कब बनाता 1955 में उत्तर प्रदेश राज खनीज विकास निगम की स्थापना कब हुई थी 1974 में 23 मार्ज 1974 प्रिथम खनीज नीटी कब आई थी 1998 में पहली खनीज नीटी 1998 में फिर डैसपुर भंडार में उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है दुटी यूरेनियम में यूरेनियम कहां पर पाया जाता है यूपी में ललितपुर में हीरा कहां पाया जाता है बांदा में तो इस जारी 30 अक्टूबर 2020 तक संचालित विशे सार्थिक छेत्र कितने हैं 13 प्रिथम चीनी मिल कौन सी बनी थी प्रतापुर में प्रतापुर में बनी थी 1903 में देवरिया में चीनी उत्पादन में देश का स्थान कौन सा है पहला दूसरा किसका है महराश्ट का उत्तर प्रदे यह limited कांस देता है लखनों में इंडियन पॉली फाइबर रिमितेट काँस देता है बारा बंकी में यह जीजी इंपोर्टन्ट है फिर रएव देनात अयूर५एदिक और सधी फर्म कांस देता नैनी प्रयाग राज में जी ए सी कहा है नैनी प्रयाग राज में हिंदूस्त कारखाना कहा है गाजीपूर में इंपोर्टन्ट है अफिम कारखाना गाजीपूर यूरिया उर्वरक कारखाना इफको का कहां पे दो जगए आउला बरेली में आउला कहां पे आता है बरेली में और भूलपूर प्रयागराज में कृतिम कारखाना कृतिम रबर कारखाना कहा है मोधी नगर जोकी बरेली में आता है भारत इलेक्रापि लिमिटेट कहां per गाजियाबाद में भारत है वे लेक्ट्रापिकर लेमिटेट कहां पर स्थित्थ है जासी में वराणसी और जग्दीशपुर जस्टिसपुर कहां पर आता है ठीजीगा, थैंक यू सो मुछ प्रोचिंग बीक्टाइम ग्लासस.